बिस्मिल्ला रह्मान राहिम, आज का जो टॉपिक है वो है विलियम ग्राम समिनर, जिसे डब्लियो जी समिनर भी कहा जाता है, विलियम ग्राम समिनर 1840 के अंदर पैदा हुए यूएस के अंदर जनकी डेथ जनकी डेथ जो है वोर 1910 के अंदर जो है वो हुई, विलियम ग्राम समिनर यूएस सुशालोजिस्ट था, अमेरिकन सुशालोजिस्ट था, एकॉनोमिस्ट था, ब्रिटिश फिलासफर हर्बर सपेंसर की तरह, विलियम ग्राम समिनर ने येल से जो है तालीम हासल की, विलियम ग्राम समिनर का जो है वो बिलीफ था, वो लेसे स्वियर और इंडविज्वल लिबर्टी के उपर बिलीफ रखता था, यकीन रखता था, और मर्दों के दर्मियान जो कम्पिटिशन है, उसकी जो है वो बात करता था, विलियम ग्राम समिनर ने ये कहा के जो प्रॉपर्टी और सोशल स्टेटस के लिए जो कम्पिटिशन है, वो जो कंडिशन हैं, जो सोशल सिच्वेशन हैं, आप उसको जो है इलिमिनेट करके, ना जायस तरीके से जो है ये कम्पिटिशन में हैं, ना जायस तरीके से जो है लोग प्रॉपर्टी को गेन करना चाहते हैं, वो कहते हैं, मिडल कलास के जो लोग हैं, वो सक्त मेंनद करते हैं, जियादा पेशिंट्स का जो है उनको सामना करना पड़ता है, जियादा सबर रखते हैं, जियादा मुरालिटी जो है उन फैमिलीज के अंदर जो है, मिडल कलास फैमिलीज के अंदर जो है वो पाई जाती हैं और अवामी अवामी जो पब्लिक जो मुरालिटीज हैं उनका भी वो ख्याल रखते हैं जो मिडल कलास फैमलीज है वो कहते हैं वेलफियर रियासत के लिए वेलफियर स्टेट के लिए जो है उसके लिए जो है आपको गुर्बत को जो पावर्टी है उससे इलिमिनेट करन होगा वेलफियर स्टेट आपकी तब जो है वो बनेगी जब आप गुर्बत को पावर्टी को जो है वो खतम करेंगे अब जो है हम उसकी में जो तीरीज हैं में जो वर्क्स हैं उसके उसकी तरह मूव करते हैं पहला जो वर्क है जो हम इस टॉपिक के अंदर डिसकस करेंगे वो है फोक्वेज एंड मोरेज फोक्वेज एंड मोरेज फोक्वेज एंड मोरेज सुसाइटल नार्म्स सुसाइटी की जो नार्म्स हैं जा जो रूल्स हैं जो community के members society के members जो है enforce करते हैं वो दोनों forms के अंदर जो है exist करती हैं उनकी दो forms है formal और informal rules of behavior है जो rules जो norm society members जो है enforce करते हैं community के अंदर वो दो types के हैं एक है formal rules of behavior एक है informal rules of behavior informal rules of behavior को जो है वो दो मदीद groups के अंदर जो है वो डिवाइड करता है जिसमें वो फोक्वेज और मोरेस की बात करता है फोक्वेज जो है informal rules है नाम्स है जो आप violate करते हैं अगर उनके खिलाफ वर्जी करते हैं तो इतने ज्यादा जो है वो offensive नहीं होते लेगन society, society member जो है आप से expect ये करते हैं के आप उन societal norms को rules को जो है फालो करें आप से expect किया जाता है society की तरह से community की तरह से के आप उन rules को फालो करें उसके बाद है mores, mores भी informal rules होते हैं जो return नहीं होते जब आप violate करते हैं तो इसकी different forms के अंदर जो है वो punishment जो है वो पाई जाती है individuals के उपर जो है ये social sanctions होते हैं इस कर result क्या निकलता है जो punishment होती है वो social exclusion या religious exclusion की form में जो होता है exclusion means rejection मौशरती तोर पर जो है आपके साथ रापता जो है मुनकता किया जाता है या religious तोर के उपर आपको जो है उन ceremonies के अंदर जो है वो invite नहीं किया जाता जो society जो है वो conduct करवारी होती है या जैसे कहते हैं socially bycott कर लिया है जैसे बोल चाल छोड़ दी है या आपने कोई gathering का रहे है तो उसके अंदर जो है invite नहीं किया जा रहा आपको William Graham seminar जो है वो कहता है कि कुछ norms जो है हमारी life के अंदर रियादा important होती है दूसरी norms की निस्बत दूसरों की निस्बत वो इसके लिए जो है seminar जो term use करता है वो moris use करता है वो कहते है moris जो है वो norms है जो जियादा तर जो है observe की जाती है जियादा तर उनकी जो है वो practice की जाती है और इनकी moral importance जो है वो बहुत जियादा है moris की मोरेस की जो importance है वो सबसे जियादा है मोरेस की जो importance है वो कहता है जियादा है और यह practice भी सबसे जियादा जो है वो की जाती है इसकी जो है मैं आपको एक example जो है वो देता हूँ ज़को झाल जियादा है बोरिल्स जो है वो सुसाइटी वैलियोज होती है नाम होती है एथिक्स होती है साम टाइम रिलीजियस इंफ्लूइंसे होता है जो मैंने आपको पहले बात की कुछ एक्जेंपल के अंदर यह है कि ड्राग का यूज ड्राग में हिरुएन या कोकेन जो है वो ज्यादा जो है शामिल है अगर आप इन चीज़ों का यूज करते हैं तो सुसाइटी जो है इन चीज़ों को अकसेप्ट नहीं करती तो आप को जो है अगर इस तरह का आप कोई एक्ट करते हैं तो आपको जो है सुसाइटी की तरह से पनिश्मेंट जो है वो दी जाती है उसके बाद जो फोकवेज है फोकवेज ज्यादा जो है वो सक्त रूल जो है नहीं होते एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप इनको वाइलेट ना करें अगर वाइलेट कर लेते हैं तो इसमें जो है कुई में जो है इश्यू जो है नहीं होता Folkways और्दू के अंदर लोकरीत कहते है Morez को मारूफ़दाप कहा जाते है Folkways रूल्स आफ इटिंग है रूल्स आफ डिंकिंग है रूल्स आफ मीटिंग है रूल्स आफ डिबार्डन आफ इसमें टाइप आफ ड्रेसिंग ceremonies, rituals for different situations, manners of life, situation as a family, school, market, mask, के अंदर कैसे आप जाते हैं, right ways हैं जो आपको बजाते हैं, कि आपने society के अंदर जो है, किस तरह रहना है, seminar, जो है, folk ways कहता है, जो नार्मल रूटीन के अंदर, नार्मल रूटीन के अंदर, डेली लाइफ के अंदर, कैयूल इंटरेक्शन के दौरान जो है, आप इसको प्रैक्टेस करते हैं, इसके अंदर जो है, जैसे मैंने आपको एक्जेम्पल दी, के आप, के वे आफ इटिंग, ड्रिंकिंग, बीटिंग, एटिसी, जो है, ये चीजें जो है, आजाती है, की पुएंट्स मैं आपको इसके बताता हूँ, फोक्वेज और मोरेज के, वो कहते हैं, सुसाइटल नाम्स, रूल्स, जो मेंबर आफ कम्यूनिटी, जो है, मेंबर आफ सुसाइटी, जो है, इनफोर्स करते हैं, वो दोनों फार्म के अंदर, स्वार्मल और इनफार्मल रूल्स आफ दिये वियर हैं, जो एक्जिस्ट करते हैं, इनफार्मल नाम्स को जो है, वो डिवाइड करता है, दो ग्रॉप्स के अंदर, फोक्वेज और मोरेज की बात करता है, वो कादा दोनों मोरेज और फोक्वेज जो है, दोनों टार्म जो है, वो विलियम गुराम समीनर ने जो है, वो यूज की, मोरेज जो है, मोरेज क्या है, वो है, डिस्टिंक्शन डिफरेंस बिट्वीन राइट और रॉंग, क्या सही है, डिस्टिंक्शन डिफरेंस बिट् मॉरिज है도 ringing जब्के फोक्वेज जो है राइट और रूट की बात करता है ॉसके ज्यादा is जो है सेरिय कार्यटि की बात करते हैं जिसके सिर्यस constraint सेγ्वेज हनों गो घर आप इनको जो है Vyolet करेंगे जो है set of norms है moral norms है moral customs है जो जनली जो है society उनकी practices कर रही होती है society की तरह से जो है वो practices किये जा रहे होती है मूर्य वो है जिस शुषैटी जिन को स्टेबलिज्ड करती है और बो सुषैटी की तराफ से जो है वह बार्यार की होते और यह तर लांजु के बार, जो जो है वो कहते है कस्टम या बिलीफ, कामन बिलीफ है मेंबरा सुसाइटी का ये कस्टम्स हैं, ये बिलीफ है, सुसाइटी मेंबर्स का, कम्यूनिटी के मेंबर्स का, या मेंबरा फे कल्चर का, किसी भी कल्चर के आप जो है वो मेंबर हैं, ये आपकी जो है वो कस्टम्स हो स क्यूंके लाग को दिए हुआ जिए जिनत्र है Чтобы वो प्रीक्टिस किया जा रहा हूता है वैं है उसके बाद इंग्रोप और उडिख डियू की बाती है इसके बाद जुह है कि डैंडबलीय ही समीनर WG Saminor जो है वो बात करते हैं In Group और Out Group की William Graham Saminor जो है यह कहता है कि तमाम जो Groups हैं उनकी Boundaries होती है उनकी जो है वो Boundaries होती है Limitations होती है कि कौन उस Group का Member है कौन उस Group का जो है वो Member नहीं है इन ग्रॉप और आउट ग्रॉप की जो टार्म है वो विलियम कराम समीनर ने सबसे पहले जो है वो यूज की जिसमें जो है वो लोगों की फीलिंग्स को जो है वो बियान करता है जिसमें वो ये बताता है इन ग्रॉप वो है जो आपको अपना है उसमें जबके आउट ग्रॉप वो है जो दूसरा ग्रॉप है इन ग्रॉप में जो है आप वी फीलिंग्स जो है रखते हैं जबके आउट ग्रॉप के अंदर जो है वो दो दे फीलिंग्स जो है आप रखते हैं इन ग्रोप जो है एक ऐसा जो है वो ग्रोप है जिसमें परसन जो है कोई भी इंडिविज्वल जो है ये फील करता है उसमें सेंस आफ इडेंटिटी फील करता है उसमें सेंस आफ इडेंटिटी जो है वो फील करता है जबके आउट ग्रोप जो है एक ऐसा ग्रोप है जिसमें जैसे वो individual belong नहीं करता, वो उसका group नहीं होता, वो जो है उसका group जो है नहीं होता, वो दूसरा group होता है इनग्रूप और उटग्रोप जो है individual identity और self worth जो है establish करने में हमारी help करते हैं इनग्रूप और जो है हमारी self identity और self worth को establish करने में हमारी help करते हैं कि ग्रोप बॉंड्री जो है वो फार्मल भी हो सकती है जिसके लिए जो है क्लियर्ली डिफाइंड जो है मेंबर्शिप का एक क्राइटेरिया होता है एक क्राइटेरिया होता है कि आप इस कंट्री के जो है इस कंट्री के लिए अगर आप नंबर्शिप हासल करना चाहते हैं तो आपको या किसी कंट्री के अंदर जो आप इन होना चाहते हैं तो उसकी जो एक सपेसिफिक जो है वो फी होती है वो आप फीस पे करके जो है उस ग friendship group भी होते हैं जनके जनकी जो है वो clear guideline जो है नहीं होती मेंबर्स के लिए उनकी जो है जो boundaries होती है informal होती है clearly defined नहीं होती in group और out group जो है members के दर्मिया in group या out group के जो भी members होते हैं उनके दर्मियान social cohesion को जो है वाशर्ती लगाओं को जो है encourage करते हैं क्लासिजम को racism को sexism को जो है ये promote करते हैं groups इन group members जो है अपने group को अपने members को जो है इन group के जो members होते हैं उनको वो positively जो है वो देखते हैं positive point of view से देखते हैं जबका out group के members को जो है वो negative point of view से जो है वो देखते हैं इन group के members के दर्मियान जो है वो जो feelings होती है group superiority की होती है ethnocentrism की होती है जबके जो group दूसरे जो group members होती है out group के members के दर्मियान जो इसरा की feeling जो है वो नहीं होती वो अपने आपको जो है इन group के जो लोग है वो ज्यादा free जो है consider करते हैं और अपने belief के मताबक जो है एक्ट करते हैं यह जो है हमारा topic था आज का विलियम ग्राम समीनर जिसमें है हमने विलियम ग्राम समीनर का थोड़ा सा background पढ़ा के 1840 के अंदर वो फैदा हुए उनकी डेथ जो है 1910 के अंदर हुई American socialist economist था जिसने इन ग्रॉप और आउट ग्रॉप और फोक्वेज और मोरेज की बात की इसमें अगर आप लोग को का जो है वो कोई सवाल हो तो वो आप लोग जो है वो पूछ सकते हैं हमकी सोमा जी झाल झाल कि झाल झाल कि झाल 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 झाल